It's okay now. Okay? Okay, go. It's okay now. Sorry.
Okay okay, तो आज हम आ, हम सब आ, आपको लेके जाने वाले अनाथ आश्रम में। अनाथ आश्रम में जैसे आ, बहुत सारे लोगों को पता है कि आ, अफ्रीकन देश ये बहुत गरीब देश है, तो यहाँ पे ऑब्वियसली अनाथ आश्रम की कोई कमी नहीं है। जैसे जितना मुझे नॉलेज है Kenya में लगभग forty five thousand people kids they are living in orphanage, वो अनाथ आश्रम में रहते हैं। और यहाँ पे अनाथों की कोई कमी नहीं है, मतलब यहाँ के कल्चर के वजह से अनाथ आश्रम की कोई कमी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कल्चर ऐसा है कि आपको जैसे हर एक वेस्टर्न कंट्री में आपको अगर बच्चा चाहिए तो आपको मैरिड होने की ज़रूरत नहीं होती है, तो सेम उसी तरह Kenya में भी ऐसा ही कुछ कल्चर है कि people they get attach before marriage और uh, फिर उनको बच्चा हो जाता है। और जब वो बच्चा अनवांटेड है, जब उसको उसको uh, माँ भी नहीं रखना चाहती और ना बाप रखना चाहता है, और वो बच्चा मैरिज के पहले हो गया है, तो दोनों भी उससे छुटकारा पाना चाहते हैं और वो फिर अनाथ आश्रम में छोड़ देते हैं। तो ये यहाँ पे बहुत इजीली होता है और Africa के कोई भी देशों में ये बहुत इजीली पाया जाता है कि बच्चा अनवांटेड है तो आ, उसको बर्थ दे दो और उसको फिर अनाथ आश्रम में छोड़ दो। तो आ, इस वजह से Kenya का लगभग फोर्टी फाइव फिफ्टी थाउजेंड बच्चे ये अनाथ है। तो हम हर साल क्रिसमस के टाइम पे आ, हम हम चीज़ें डोनेट करना चाहते हैं, वो हम कबर्ड से निकालते हैं। जो कपड़े हमें टाइट है, लूज़ है, नए लिए हैं लेकिन पसंद नहीं है, या आ, आ, बच्चों बच्चों के कुछ कपड़े हैं जो उन्होंने एक दो बार पहने हैं और अब अब उनको कोई यूज़ नहीं है, आ, कुछ जूते हैं जो हमें अभी नहीं आ रहे या हमने यूज़ कर लिया, अब नहीं यूज़ करना चाहते। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम आ, हर साल क्रिसमस के पहले डोनेट करते हैं। तो इस बार हमने आ, हम अनाथ आश्रम जा रहे हैं जहाँ पे बच्चे रहेंगे और वहाँ पे हम आ, अपनी जितनी भी चीज़ें हैं वो डोनेट कर सकते हैं। तो मैंने बहुत सारी चीज़ें जैसे कपड़े बहुत सारे निकाले हैं। तो जैसे कि हमारा भी कोई फेस्टिवल है तो हम सोचते हैं कि हम नए कपड़े पहने और आ, आ, कुछ शॉपिंग करें, कोई हमें गिफ्ट दे। तो उसी तरह हमें लगता है कि शायद वो बच्चे भी किसी की राह देखते होंगे जो आ, सोचते कि कोई आएगा और हम क्रिसमस में उनके कपड़े पहने या कुछ अच्छे कपड़े पहने। तो शायद जिनका कोई नहीं है और लाइक उनका कोई वेट नहीं कर रहा है, उनका उनका कोई ख्याल नहीं रख रहा है और उनके लिए कोई कभी गिफ्ट नहीं लाता है। शायद आ, उन लोगों के लिए हमें कुछ करना चाहिए, ये चीज़ मुझे हमेशा लगती है। और इसी वजह से शायद हाँ हम मैं ट्राई करती हूँ कि हर साल हम जितने साल भर में जितने कपड़े हम आ, सेव करते हैं वो मैं एक बॉक्स में डाल के फिर हम उसके उसे डोनेट करते हैं। तो ज़्यादा नहीं बोलते, मैं मैं दिखाती हूँ हम क्या डोनेट करने वाले हैं और कुछ एक दो घंटे के बाद हम वहाँ जाने वाले हैं, तो वहाँ का भी मैं दिखा दूँगी कैसे अनाथ आश्रम है यहाँ पे। और अब मैं दिखाती हूँ कि हम क्या क्या चीज़ें लेके जाने वाले हैं। तो आप देख सकते हो हमने ऐसे टी शर्ट्स निकाले जो बाबा के पड़े थे, दिव्यांश और मायरा के बाबा के। तो ये टी शर्ट सारे बहुत ही अच्छे हैं, इसमें कोई दाग नहीं है, आ, कुछ ख़राब नहीं है ये टी शर्ट्स देखिए। तो हमने ये बहुत सारे टी शर्ट्स निकाले हैं, देखिए। तो यहाँ पे कैसे होता है पता है कि अठारह साल की उम्र तक बच्चों को अनाथ आश्रम में रखा जाता है और अठारह साल के बाद उनको अचानक से बोला जाता है कि अब आप अपार्ट हो जाइए, आप अपना रास्ता चुन लीजिए और आपका इसके बाद का जो सफ़र है आप खुद तय कीजिए। तो जो बच्चा आप सोचिए एक दिन का है, दो दिन का है, वो अनाथ आश्रम जाता है और लगभग वो अठारह साल तक उसी अनाथ आश्रम में रहता है और उसी अनाथ आश्रम में खाता पीता सोता है, पढ़ाई उस, उसी अनाथ आश्रम के आ, आ, जो मेंबर्स है वो उनकी कर, करवाते हैं। और फिर अठारह साल के बाद उनको ये कहा जाता है कि अब आप आपका खुद का करो, जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप खुद उठाइए और इसके बाद आपका हमारा कोई रिलेशन नहीं होगा, आपका हमारा कोई मतलब नहीं होगा, आप अपना खुद का खुद कर लीजिए। तो आप सोचिए वो बंदे को क्या लगता होगा जब वो बाहर जाता है, जब उसने शायद उस अनाथ आश्रम की जो चौखट है उसको कभी लांघा नहीं है, उसका खुद का कोई फैमिली नहीं है, कोई बैकग्राउंड नहीं है, उस उसको पता है कि मैं अगर बाहर जाऊंगा तो मुझे शायद एक गिलास पानी पूछने वाला कोई बंदा नहीं है। वो बंदा बाहर निकल के अपनी लाइफ खुद जीने का सोचता है, ट्राई करता है और इतना ज़्यादा स्ट्रगल करता है। आपको जैसे आपको पता होगा कि मेरी मेड नोरा उसका नाम है, वो खुद भी अनाथ आश्रम से बिलोंग करती है और वो जब शायद दो ढाई साल की थी तब से वो अनाथ आश्रम में थी, till at the age of eighteen वो वहीं पे थी। और उसके बाद उसको, जैसे मैंने कहा कि उस उन लोगों को अनाथ आश्रम से उनको मतलब निकाला जाता है, उनको बोलते हैं कि आप आप बड़े हो गए हो, आप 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 ये अपना अपना देख लो। तो वो इतना पेनफुल है कि शायद उनको खाने के लिए कोई चीज़ नहीं है, वो कहाँ रहेंगे, क्या खाएंगे, कौन से कपड़े पहनेंगे। तो यहाँ से शुरुआत होती है। मतलब मुझे ये लगता है ये बहुत ही गलत है कि अठारह साल की उम्र तक आप सब कुछ उनको दे रहे हो और फिर उसके बाद वो पूरे अनाथ, मतलब उसके बाद मुझे लगता है वो पूरे अनाथ हो जाते हैं जब उनको कोई पूछने वाला नहीं है। तो आ, ऐसी चीज़ें होती है। आ, मैं एक दिन आपको नोरा का भी इंटरव्यू दिलवाऊंगी, उसका इंटरव्यू मैं टेलीकास्ट करूंगी, जैसे वीडियो बनाऊंगी उसका, तो आपको भी पता चलेगा कि उसका लाइफ कैसे अनाथ आश्रम में बीता और वो आ, उसकी फीलिंग क्या है, उसका पूरा जर्नी मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। तो वो भी हम एक वीडियो बनाएंगे। तो ऐसी टी शर्ट्स हमने निकाली है। और ये देखिए बहुत सारे कपड़े, ये दिव्यांश, मायरा, मेरे कुछ मेरे कुछ टॉप्स है, छोटे ब्लैंकेट्स, एकदम छोटे छोटे बेबीज़ होते हैं ना, वो भी कभी लाइक आ जाते हैं वहाँ पे, तो उनके लिए कोई ब्लैंकेट्स या आ, कुछ वार्म कपड़े नहीं होते, तो फिर हमने वो भी लिए हैं। तो ये बहुत सारे कपड़े हैं, जैसे देखिए ऐसे टॉप्स है, और आ, कोई कपड़े ख़राब नहीं है इसमें, तो हमें देने के लिए भी अच्छा लगता है कि वो शायद पहन के भी उनको मज़ा आए। तो ऐसे अच्छे कपड़े, वार्म कपड़े, थोड़े कुछ जैकेट्स टाइप। तो ये हम कपड़े आज लेके जाने वाले हैं, बहुत सारे हैं, दो बॉक्स भरे भरे पड़े हैं, तो दोनों बॉक्स हम कैरी करेंगे और आगे का हम अनाथ आश्रम में दिखाएंगे कि हम कैसे उनको दे रहे हैं, और ट्राई करेंगे कि पूरा अनाथ आश्रम का हम वीडियो ले सके। देखते हैं वहाँ पे जाके, क्योंकि वो अनाथ आश्रम में मैं पहले गई नहीं हूँ, तो इस बार फर्स्ट टाइम जाएंगे हम। आ, हम हर बार सोचते हैं कि हम हर बार अलग अलग अनाथ आश्रम में डोनेट करें, ताकि आ, हमें भी बहुत सारे अनाथ आश्रम के बारे में पता चले, उनका वर्किंग के बारे में पता चले। तो आ, इसके लिए हम इस बार जो जा रहे हैं वो आ, एक अलग अनाथ आश्रम में जा रहे हैं, तो अपने घर के ज़्यादा दूर नहीं है वो, तो देखते हैं, हम जाते हैं वहाँ पे और फिर मैं दिखाती हूँ वहाँ का कैसा वर्किंग है, वहाँ के बच्चे अगर हम मिल पाए तो तो वहाँ पे जाके मैं आगे का दिखाती हूँ।
हेलो, तो हम अभी आए हैं रेस्क्यू सेंटर, जिसे orphanage भी कहते हैं। और आ, मैं तो हमारी तरफ से कपड़े लेके आई हूँ और मेरी फ्रेंड ने भी कुछ सामान लाया है जिसकी गाड़ी से हम आए हैं यहाँ पे। तो आ, ये बहुत ही बड़ा एरिया है, बहुत ज़्यादा बच्चे हैं यहाँ पे। आ, आ, एक दिन के बच्चे से लेके अठारह साल के बच्चों तक यहाँ पे हर कैटेगरी के बच्चे हैं। तो अभी मैं दिखाऊंगी कि हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और यहाँ पे कितने बच्चे हैं और हमसे किस प्रकार का दान हो रहा है, हम ये सब दिखाएंगे। तो यहाँ के जो जो मैनेजर है, जो मैनेज करते हैं ये सारी चीज़ें, वो उनको बुला रहे हैं अभी और वो एक लाइन में खड़े होंगे और फिर हम अपने हाथों से उसको दान करेंगे। तो ये देखिए।
यहाँ की जो जो मैडम है वो बच्चों को मतलब जो संभालती है, वो बता रही थी ये बेबी जो है ना पीछे, उसकी मम्मी को वो नहीं चाहिए था, तो उसने उसको एक बैग में भरा और उसको बहुत ज़्यादा पीटा, तो उसकी ब्रेन की जो नर्व है वो मतलब
Sorry, don't cry. Don't cry. It's okay now. Okay? Okay, it's okay now. Sorry. Nimewekea watoto maziwa kwa, kwa meza. Mkate. Sorry, sorry. Don't cry. It's okay. God is doing.
but is he fine now?
Yeah, going good. God is doing miracles. He can walk slowly with his buttons.
तो आ, उसको बहुत ज़्यादा मतलब ब्रेन को आ, आ, मार लगी थी, मतलब उसको बहुत हर्ट हुआ था, तो उसकी कुछ नर्व्स जो काम नहीं करती, इसकी वजह से उसकी आज ये बच्चे की हालत है, वो चल फिर नहीं सकता, वो बोल नहीं सकता और पता नहीं वो क्या कर रहा है, वो उसको खुद को भी नहीं पता है। मतलब वो बैठा है, उसने पूरा दूध गिरा दिया है वहाँ पे, और ये मामा जैसी है ma'am, तो इन इन Madam जैसे लोग यहाँ पे बहुत है जो आ, भगवान की दया से इन बच्चों के लिए अवेलेबल है ट्वेंटी फोर आवर्स, और इसके लिए शायद ये बच्चों का कोई तो फ्यूचर है, कोई ना कोई उनको संभालने वाला है।
Ah, they are fine now. They're in good hands. Yes, go.
तो मैं बस यही दुआ करती हूँ कि कभी लाइफ में अनाथ आश्रम नहीं बने, orphanage should not be there in the whole country, whole world. People should be there to take care of their of their kids और the other kids also. तो मैं बस इतना ही कहूँगी कि यहाँ पे जब भी मैं कोई भी अनाथ आश्रम आती हूँ तो मेरा यही हाल होता है।
Leta watoto sasa umemaliza ala?
छोटे छोटे बच्चे, हम अपने बच्चों का कितना ख्याल रखते हैं और कितना ज़्यादा हम उनसे प्यार करते हैं, और वही कुछ बच्चों को लाइक एक टाइम उनको खाना मिलना भी बहुत मुश्किल है, और अगर वो मिल रहा है तो वो खा, खुद खा भी नहीं सकते, ऐसा ये बेबी है।
तो मैं बस इतना ही कहूँगी कि कभी आ, कोई बच्चा कभी भी अनाथ ना हो और आ, हर बार भगवान हर एक अनाथ बच्चे को आ, उतना ही प्यार और उतनी इज्जत उसको मिले जितनी कि एक माँ बाप हो जिनके अवेलेबल है उन बच्चों की जितनी होती है, उतना ही प्यार उतना ही सपोर्ट उन अनाथ बच्चों को भी मिले। हम Kenya में तो सारे इंडियंस ट्राई करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दा, दान कर सके, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़रूरत है उस चीज़ की। और ऐसे जब हम देखते हैं कि छोटे छोटे एक साल एक महीने के बच्चे जब ऐसे अनाथ हो जाते तो वो मतलब हम सह नहीं सकते वो चीज़, क्योंकि हमने बच्चों को मतलब वैसा नहीं देखा है कभी ऐसे कि इतने सारे छोटे बच्चे ऐसे ही अकेले, उनका कोई है नहीं जिनकी जिन जो उनसे प्यार कर सके, उनका कोई नहीं है जो उनके बारे में सोचे, उनको छाती से लगा के बैठे, ऐसा कोई नहीं है, उनको हाथ से खिलाने वाला कोई नहीं है।
छोटे बच्चे को देने के लिए जा रही हूँ।
लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फिर भी उन बच्चों की केयर करते हैं। Sema hi. Hi Sema. Hi.
Uh,
Okay, so how many kids are there?
we have uh, uh, sixteen, sixteen babies and three girls. Those are nineteen.
Okay, uh, it is under ten. Under ten.
Under ten years.
Okay, and they used to sleep here?
Yeah, they sleep here.
Okay, so this is the place, and I, I can see it is very clean and nice, cozy.
Yes. Each, each child. Yes.
Okay,
So the babies sleep here.
and and this uh, these girls, you, they help you uh, to take care of the kids.
And the girls, they help me. Yes.
Yeah, of course, ten kids.
They take care.
Uh, it is, yes.
Yeah, to wash them and take care of them.
Okay.
Yeah.
तो ऐसे ही इनके बेड है जहाँ पे ये छोटे छोटे बच्चे सोते हैं। And people, they donate these beds or uh, the county members they donate?
We found them they here, so I don't know. I think people donated something. I think the county.
The county members.
Yeah, maybe the bedding.
Okay.
Mm.
And what is the history of this kid?
This one. This one is just abandoned. It was found by the police.
Just like that on the road,
On the, on the street.
on the street.
And they bring them. Any abandoned child, they bring for us.
God. My God.
Mm.
And how old is
Uh, let's estimate nine months.
Nine months only?
Yes.
Oh my God.
That is the youngest.
Yeah, I can see. तो ये आ, पूरा जो orphanage है वो चार सेक्शन तीन सेक्शन में बटा हुआ है। आ, बहुत छोटे बच्चे, आ, थोड़े बड़े बच्चे जैसे कि आ, दस साल के ऊपर के बॉयज़ और दस साल की ऊपर की गर्ल्स, और जो दस साल के नीचे के बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं वो एक ही सेक्शन में रहते हैं, उसको किड्स सेक्शन बोलते हैं, जो मैंने अभी आपको दिखाया था। तो आ, हम अभी ये बॉयज़ वाले सेक्शन में जा रहे हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि वो कैसे रहते हैं, किस हाल में रहते हैं, उनका स्लीपिंग अरेंजमेंट कैसा है, तो वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे डिसेबल भी बच्चे बहुत है, जो ऑटिस्टिक है और कुछ उनको दिमागी तौर से वो ठीक नहीं है, तो ऐसे भी बच्चे हैं यहाँ पे। तो मैं पहले आपको दिखाती हूँ अंदर जाके कि इनका रूम का अरेंजमेंट कैसा है। बच्चे यहाँ पे जो बच्चे आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा अलग अलग सिचुएशन के से आए हुए बच्चे हैं, जो अलग अलग सिचुएशन सिचुएशन से ऑर्फन हो गए, अनाथ हो गए। मतलब जैसे माँ बाप थे लेकिन मर गए, अब कोई संभालने वाला नहीं है। दूसरा है कि जैसे माँ शादी के पहले प्रेग्नेंट हो गई, अब उसको वो बच्चा नहीं रखना है तो वो अनाथ आश्रम में छोड़ देते हैं। तीसरे वो है जो लाइक जैसे बच्चा मेंटली डिसेबल है और उनको अब उसको कैरी नहीं करना है आगे, माँ उसको नहीं रखना चाहती ना बाप रखना चाहता है, तो वो यहाँ पे आके छोड़ देते हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कहीं से चुराए हुए लाए हैं और फिर उनका कोई यूज़ नहीं किया तो उनको रास्ते पे ऐसे ही छोड़ दिया, तो वो पुलिस के हाथ लग गए और वो आ गए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके बाप ने माँ का खून कर लिया या माँ ने बाप का खून कर लिया और बच मतलब माँ तो मर गई, बाप जेल चला गया, तो बच्चा अब क्या करेगा, तो वो यहाँ पे है। तो ऐसे अलग अलग कैटेगरी के बच्चे जिनकी हिस्ट्री कुछ भी है लेकिन उसका रिज़ल्ट एक ही है कि वो अनाथ हो गए। और अनाथ होने के वजह से वो छोटे से छोटा बच्चा और बड़े से बड़ा अठारह साल की उम्र तक का बच्चा यहाँ पे आ, है, जो अभी तो आप देख रहे होंगे हंसी खुशी, उनके चेहरे पे हंसी है, खुशी है, आ, लेकिन आ, परिवार को खो देना, माँ बाप ना होना, इससे बड़ी और दुख की बात कुछ नहीं है मुझे लगता है लाइफ में। और बहुत है यहाँ पे ऐसे बच्चे, बहुत ज़्यादा।
Wow.
Yeah, on light.
We are watching India, but it's India. India.
Oh my God. <laughs> आप देख रहे हैं ये कौन सा सीरियल देख रहे हैं? ये स्वाहिली में डब्ड है। आ, मुझे पता नहीं ये कौन सी सीरियल है, लेकिन ये सारी बच्चियाँ <laughs> इंडियन सीरियल देख रही है। इसके लिए इन इन्हें सबको इंडियन कैरेक्टर्स पता है कि आ, ये सीरियल था और इसमें ये कैरेक्टर था, तो उनको बहुत सारा इंडियन कल्चर के बारे में उनको पता है। ऐसी जगह है जहाँ पे मुझे नहीं लगता है कि हम खुशी खुशी जाते हैं। आ, भले ही हम उनकी हेल्प करने जाते हैं या आ, हमें हमें लगता है कि उन अनाथों के चेहरे पे एक स्माइल हम देख सके, लेकिन मन में कहीं पे आ, हमें वो दुख हमेशा रहता है कि इन लोगों का कोई नहीं है, पूरे आ, पूरे वर्ल्ड में इन लोग का कोई नहीं है और इतने अकेले ये लोग, ये अनाथ अनाथ एक दूसरे के हो जाते हैं, मतलब उनका और कोई परिवार नहीं है, यही उनका परिवार है और यही उनका फैमिली है। और ये यहाँ पे इतने खुशी खुशी रहते हैं कि हमें उनकी स्माइल से पता भी नहीं चलेगा कि आ, वो आ, अनाथ है। तो ये बच्चियाँ देखो। <laughs> तो ये अनाथ आश्रम का व्लॉग आपको कैसे लगा ये मुझे ज़रूर बताना। और आ, मैं थोड़ी मायूस हो गई हूँ क्योंकि आ, हमेशा मुझे लगता है कि नहीं, ये चीज़ मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट है हज़म करना कि आ, इतने सारे तादाद में बच्चे अनाथ हैं पूरे वर्ल्ड में। तो Kenya में इसकी संख्या तो बहुत ज़्यादा है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि forty five thousand kids are orphan in Kenya, वो भी रजिस्टर्ड orphanage में uh, जिनके नाम है वो, और अनरजिस्टर्ड है जिसका कोई uh, मतलब जिनकी कोई uh, कहीं पे उनका लिखा पढ़ी नहीं है, कहीं पे उनका रजिस्टर्ड नहीं है, ऐसे अनाथ तो कितने सारे हैं। मतलब हर एक गली मोहल्ले में रास्ते पे आपको ऐसे बच्चे दिख जाएंगे जिनका कोई नहीं है यहाँ पे। तो <clears throat> ये अनाथ आश्रम का ब्लॉग आपको कैसे लगा वो हमें ज़रूर बताना। जैसे मेरी फ्रेंड ने कुछ फूड की चीज़ें उसने डोनेट की, तो वैसे ही मैंने बहुत सारे कपड़े उनको दिए, वो तो अपने एज के हिसाब से वो आपस में सेग्रीगेट करेंगे। तो नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर यहाँ पे आना चाहूँगी और आपको भी शायद देख के ये रोना आएगा कि कि इतने सारे बच्चे छोटे छोटे अनाथ है। तो ये व्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, और आ, आ, तब तक के लिए thank you so much all of you. और आ, श्री स्वामी समर्थ, आ, आपका सबका ख्याल रखना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तो बाय। और ये जो हमने कपड़े लाए थे ना, तो वो इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर लिए उन्होंने।
Ni nini watu wakubwa?